नमस्कार दोस्तों हम आपके वहीं चीर परीचित दोस्त आज एक और ने टोपिक को लेकर के आए हैं आप लोग हमारा चैनल सुनते आ रहे हैं हमारे व्यू सुनते आ रहे हैं इसके लिए आप सब का धन्यवाद अगली और शधी और अगला टोपिक आज का हमारा है जो बहु शक्ति के लिए लू लगने पर तवचा संबंध ही रोगों में, बालों के रोगों में, दातों के रोगों में, गुर्दे संबंध ही रोगों में, बवासीर जैसे और कैंसर जैसे कश्ट साध्य रोग्यों में बहुत उपयोगी है, आये जाने इन रोगों में कैसे इस्तिमाल इलाइची का इस्तेमाल भारत में बहुत पुराने समय से होता आ रहा है दोस्तों और यह घरेलू नुस्खों में पहले अस्थान पर आती है इलाइची स्वास्थ के हिसाब से अच्छी मानी जाती है हलांकि इसका इस्तेमाल मसालों के रूप में किया जाता है लेकिन इसका इ जी हाँ बड़ी इलाइची का प्रयोक करके शरीर में किसी भी प्रकार का दर्द हो उससे रहत पाई जा सकती है सिर्दर्द ठकावट होने पर बड़ी इलाइची का सेवन करना भायदे मंद है घबराहट होने पर घबराहट होने पर बड़ी इलाइची का सेवन करना लावदायक होता है बड़ी इलाइची के दानों को पीस कर शहद मिलाकर इसका सेवन करने से घबराहट में रहत मिल जाती है पाचन शक्ति जिहां बड़ी इलाइची का सेवन करने से पाचन शक्ति ठीक रहती है और पीट की समस्या से राहत मिलती है लू और तवचा संबंधी रोग बड़ी इलाइची हमें गर्मी लू और तवचा संबंधी रोगों से छुटकारा दिलाती है बड़ी इलाइची का सेवन करने से तवचा में निखार आता है और तवचा में चमक बरकरार रहती है कैंसर जी हां बड़ी इलाइची में ऐसे एंटी ओक्सिडेंट पाये जाते हैं जो कैंसर जैसी भायानक बीमारी से लड़ने में हमारी मदद करते हैं बालों की समस्या जी हां बालों की समस्या बड़ी इलाइची का सेवन करने से बालों की समस्या से छोटकारा पाया जा सकता ह और इसके सेवन करने से बाल घने और लंबे बन जाते हैं गुर्दे से संबंधित रोग बड़ी इलाइची का सेवन करने से गुर्दों से संबंधित रोगों से निजात पाई जा सकती है दातों की समस्या बड़ी इलाइची का सेवन करने से दाटों की समस्या से राहत मिलती है और सांस की दूरगंद से भी छोटकारा मिलता है दोस्तों और यह blood pressure को नियंतरण में रखती है बवासीर बड़ी इलाइची को पिसकर खाली पिट इसका सेवन करने से बवासिर से राहत पाई जा सकती है बड़ी इलाइची का प्रियोग भोजन पकाने में किया जा सकता है और यह भोजन का स्वाद भी बढ़ाता है धन्यवाद आज का हमारा यह टोपिक खतम हुआ अगली बार हम आपसे मिलेंगे एक और नए टोपिक पर